Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ladies sweater, girls sweater, baby sweater, gents sweater, इसके अलावा कैप, ब्लैंकेट आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सिक्स के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे। यहाँ से देखिए पहला फंदा छोड़ के यहाँ से हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। एक फंदा उल्टा बुना, नेक्स्ट फंदा भी उल्टा आ जाएगा। छह फंदों में से हमने दो फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। अब देखिए नेक्स्ट हमने इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। अब देखिए हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे आएंगे, चार फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे। अब लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए जो चार फंदे हैं हमारे, ये जो चार फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं, इनको हम डबल रोल करके बुनेंगे। तो देखिए एक फंदा बुन दिया डबल रोल करके। नेक्स्ट देखिए ये दूसरा फंदा भी हमने डबल रोल करके बुना, ये तीसरा फंदा डबल रोल करके बुना, फिर देखिए चौथे नंबर का फंदा भी हमने डबल रोल करके बुना।
तो देखिए चार फंदे हमने डबल रोल करके बुने। अब नेक्स्ट इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस रिपीट होगा। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे डबल रोल करके बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी साइड, चार फंदे हम डबल रोल करके बुनेंगे। धागा पीछे, लास्ट के दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुन दिए, धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए ये जो चार फंदे हैं डबल रोल वाले, इनको सिंगल करेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए ये चार फंदों को हमने डबल से सिंगल किया। अब देखिए इनमें से देखिए जो पीछे के दो फंदे हैं, आगे वाले दो फंदों के ऊपर से उतार के आगे लाएंगे ऐसे, इस तरीके से। इन फंदों को हमने ट्विस्ट कर लेना है। अब देखिए राइट नीडल वाले फंदे भी लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन चारों फंदों को हम एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, फिर धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए जो ये चार फंदे डबल हैं इनको सिंगल करेंगे, एक, दो, तीन, चार। अब इन फंदों को हमें ट्विस्ट करना है। तो देखिए जो पीछे के दो फंदे हैं आगे वाले दो फंदों के ऊपर से ऐसे उतारेंगे और आगे लाएंगे इनको इस तरीके से। फिर देखिए राइट नीडल वाले फंदे भी लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन चारों फंदों को हमें एक एक करके सीधा बुनना है। ये फिर धागा अपनी side, next same process repeat होगा, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब देखिए इन चारों फंदों को एक एक करके सिंगल करेंगे। अब इनको ट्विस्ट कर लेंगे, पीछे के दो फंदे आगे वाले दो फंदों के ऊपर से उतार के आगे लाएंगे। फिर देखिए जो राइट नीडल में दो फंदे हैं इनको भी लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन चारों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आएंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। रॉन्ग साइड से जो हमारी सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए।
हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए, बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.